हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में डिस्कस करते हैं choose and write the correct homophone for each sentence. Total ten sentences हमने लिए हैं, इनके अंदर ब्लैंक्स हैं और इन ब्लैंक्स में हमने करेक्ट HOMOPHONES फिल करने हैं। अब HOMOPHONES क्या होते हैं? प्रीवियस वीडियो अगर आपने देखी है तो उस वीडियो में आपको बतलाया गया था कि HOMOPHONES ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनका उच्चारण, जिनका प्रोनाउंसिएशन सेम होता है, एक जैसा होता है, लेकिन उनकी स्पेलिंग्स और मीनिंग्स अलग-अलग होते हैं। फर्स्ट हमारा एग्जाम्पल है Nick's pant was so big so he wore a belt around his blank waist और वेस्ट। देखिए जो फर्स्ट आपका वर्ड है waste, W A S T E, इसका मीनिंग होता है बेकार, और ये सेकंड वर्ड है आपका waist, W A I S T, waist, ये होता है आपका कमर। तो यहां आपको बतलाया गया है कि निक की जो पैंट थी वो बहुत बड़ी थी, इसलिए उसने अपनी वेस्ट के चारों तरफ इर्द गिर्द बेल्ट पहन ली। तो यहां आप करेक्ट होमोफोन यूज करेंगे waist, W A I S T, ये आपका करेक्ट आंसर होगा W A I S T. Next, I have blank that movie yesterday. तो यहां आप फिल करेंगे seen, S double E N seen, I have seen. यहां आप फिल करेंगे seen, I have seen that movie yesterday. मैं कल ये मूवी, बीते कल ये मूवी, ये फिल्म देख चुका हूं। यहां दूसरा वर्ड दिया गया था scene, S C E N E, वो हम यहां फिल नहीं करेंगे। उस सीन का मीनिंग होता है दृश्य। तो यहां आपका करेक्ट आंसर होगा सीन, सी सॉ सीन, सी की थर्ड फॉर्म है seen. Next, I can blank wait oblique wait.
to receive the letter in the mail oblique mail. तो यहां देखिए ये फर्स्ट वर्ड है आपका वेट, इस वेट का मीनिंग होता है इंतजार करना। ये सेकंड जो आपका वेट है W E I G H T, W E I G H T, weight, इसका मीनिंग होता है वजन। नीचे अगर मेल और मेल की बात करें तो ये जो मेल है इसका अर्थ होता है पुरुष या नर, और ये जो मेल है इसका मतलब होता है डाक। तो यहां करेक्ट आंसर की अगर बात की जाए तो फर्स्ट ब्लैंक में आप फिल करेंगे ये wait, W A I T wait, और सेकंड ब्लैंक में यहां आप फिल करेंगे mail, M A I L, mail. Number 4 हम एग्जाम्पल देखते हैं। Harry's sister was sick so he blank her a card. तो यहां पर made, M A D E made मतलब बनाया, और ये जो मेड है M A I D maid, ये होता है नौकरानी। तो यहां आप जो है, क्योंकि हैरी की जो सिस्टर हैं वो बीमार थी, इसलिए उसने अपनी सिस्टर के लिए एक कार्ड बनाया। तो ये जो आपका करेक्ट होमोफोन यहां ब्लैंक में आप फिल करेंगे वो होगा made, M A D E, made. Next, the answer is blank right, R I G S T right, right का मीनिंग है सही, और सेकंड आपको वर्ड दिया गया है write, W R I T E write, इस राइट का मीनिंग होता है लिखना। तो यहां आपका करेक्ट आंसर होगा राइट, आर आई जी एच टी। ये जो राइट है आर आई जी एच टी, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। इस ब्लैंक में यह आप फिल कर देंगे R I G H T. Next, my sister is very blank to me. अब यहां देखिए deer, D double E R, ये होता है हिरण, और सेकंड आपका वर्ड है डियर, डी ई ए आर, इसका मीनिंग होता है प्रिय। तो मेरी बहन मुझे बहुत प्रिय है, इसलिए आप यहां फिल करेंगे dear, D E A R, dear. ये होमोफोन इस ब्लैंक में आप फिल करेंगे D E A R. Next, she has a long blank हेयर ऑब्लिक हेयर, यहां ये जो हेयर है H A R E hair, इसका मतलब होता है खरगोश, और ये जो सेकंड वर्ड है H A I R hair, इसका मीनिंग है बाल। She has a long hair, तो यहां आप फिल करेंगे hair, H A I R hair, उसके लंबे बाल हैं, उसके बाल लंबे हैं, H A I R hair. ये यहां आप फिल करेंगे होमोफोन एच ए आई आर, ध्यान आपने रखना है। Number 8, do not blank anything. अब देखिए यहां टू वर्ड्स हैं। फर्स्ट है S T double E L, steel. ये स्टील है जो मेटल होता है, धातु होती है। तो यहां करेक्ट होमोफोन आप ब्लैंक में फिल करेंगे, वो होगा आपका S T E A L, steal. Steal का मतलब चुराना, तो यहां ब्लैंक में आप फिल करेंगे steal, S T E A L, steal. Do not steal anything. Number 9, this bread is made up of, तो यहां आप फिल करेंगे एफ एल ओ यू आर। इस फ्लोर का मतलब होता है आटा, ये ब्रेड आटा की बनी है, F L O U R flour. Blank में आप फिल करेंगे F L O U R flour. दूसरा वर्ड दिया गया था F L double O R floor, आपको पता है उस फ्लोर का मीनिंग होता है फर्श। तो करेक्ट आपका जो होमोफोन ब्लैंक में करेंगे वो यही है flour, F L O U R आटा। लास्ट हमारा एग्जाम्पल है इस वीडियो के लिए, take the blank piece of cake. अब यहां देखिए आपको बतलाया गया है, एक वर्ड है hole, H O L E hole, उसका मीनिंग होता है छेद, और सेकंड वर्ड आपको दिया गया है W H O L E whole, इस हॉल का मीनिंग है सारा। तो ये करेक्ट होमोफोन है whole, W H O L E whole, ये इस ब्लैंक में हम फिल कर देंगे, whole piece of cake. Take the whole piece of cake. बाद में कुछ भी हो सकता है, केक हो, चौक हो, वो आप को जो एग्जाम्पल में सेंटेंस में मिलता है कुछ भी हो, लेकिन यहाँ बात है करेक्ट होमोफोन की जो आपको ब्लैंक में फिल करना है। तो यहाँ पीस के साथ आप फिल करेंगे whole, W H O L E, whole piece of cake, whole piece of chalk.
केक का पूरा टुकड़ा, चौक का पूरा टुकड़ा, इस तरीके से इसकी हिंदी बनेगी। तो आपको यहाँ ध्यान रखना है कि H O L E whole जो वर्ड होता है उसका मीनिंग होता है छेद। ये दोनों HOMOPHONES हैं, हॉल और होल, जिनमें से एक की स्पेलिंग है एच ओ एल ई और दूसरे वर्ड की स्पेलिंग है डब्ल्यू एच ओ एल ई। तो यहाँ पीस से पहले जो आपको ब्लैंक दिया गया है उसमें करेक्ट होमोफोन आप यूज करेंगे whole, W H O L E. Students, इन एग्जाम्पल्स को आप देखिए, समझिए, अपने नोटबुक्स में नोट डाउन करके लर्न और रिवाइज कीजिए। उम्मीद करते हैं HOMOPHONES का ये जो टॉपिक है इन एग्जाम्पल्स की हेल्प से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। Thanks, have a nice day.